आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, इस क्वेश्चन में हमें एक hot air balloon दिया है जिसका मास है कैपिटल एम, उस पर एक पैसेंजर है उसका मास है स्मॉल एम। अब ये stationary है एक मिड एयर में। जो पैसेंजर है वो क्लाइम आउट करता है और स्लाइड करता है इस रोप के एक कांस्टेंट वेलोसिटी यूज से रिलेटिव जो है बलून के मोशन के साथ। अब पहले पार्ट में हमें दिया है कि हमें ये शो करना है कि जब पैसेंजर जब स्लाइड डाउन कर रहा है तो कोई भी चेंज नहीं है mechanical energy में, ठीक है, और कैलकुलेट करनी है स्पीड ऑफ बलून। ऐसे ही दूसरे पार्ट में हमें कैलकुलेट करना है पावर जो buoyancy force की है सिस्टम पे जब ये मैन जो है फ्लाइट स्लाइड करेगा। और इजी कैलकुलेशन के हम लिए हमें ये अज्यूम करना है कि जो वॉल्यूम है मैन का वो negligible है। तो तीसरे में हमें एक buoyancy force calculate करना है पॉजिटिव वर्क का, जहाँ पे ये वर्क डन लॉस्ट हो रहा हो। एंड हमें ये प्रूफ किया हुआ है कि जो सम है हमारा kinetic energy potential energy का वो कांस्टेंट रहता है। चलिए पहले पार्ट से स्टार्ट करते हैं। तो जब मैन हमारा जब हम मूव डाउन कर रहा है उसको हम ले लेते हैं स्पीड we, V M होगी हमारी speed of man moving down, ठीक है। ऐसे ही हमारी बलून जो है जो मूव कर रहा है वो हो गया वी बी हमारा हो गया बलून स्पीड। अब हम लिख सकते हैं V M plus V B equal to U, हमारी इनिशियल स्पीड, तो ये होगी वी बी के रिस्पेक्ट में हमारी स्पीड आ गई u minus V M. अगर हम अप्लाई करें मोमेंटम कंजर्वेशन तो हमारी जो है ये वैल्यू बन जाती है अब M V M equal to capital M U minus V M. V B की वैल्यू हमने डाल दी तो यहाँ से हमारी वी एम की वैल्यू आ गई M U by M plus small M, ठीक है। ऐसे ही हमारी वी बी की वैल्यू आ गई small m u by capital M plus M, ठीक है। अब जैसे ही हमें पता है कि जैसे हमारा सेंटर ऑफ मास जो है सिस्टम का वो मूव नहीं कर रहा, तो हमें मिल जाएगा उससे M X M down is equal to capital M X B up. ये हमारा एक रिलेशन हो गया, ठीक है।
अब हम एक और चीज़ लिख सकते हैं कि जो हमारा चेंज है potential energy का, change in potential energy is equal to M G X M plus capital M G X B is equal to zero, ये रिलेशन यूज़ करते हुए फ्रॉम वन, ठीक है। अब हम आगे ये भी लिख सकते हैं कि जैसे बोथ जो मैन और जो balloon है हमारा, जो एक ही स्पीड से मूव कर रहे हैं, कांस्टेंट स्पीड से मूव कर रहे हैं, तो हमारा जो चेंज नहीं हो रहा है इसमें kinetic energy का, तो हम देयरफॉर ये लिख सकते हैं कि kinetic energy plus potential energy is equal to constant, ठीक है। अब ये प्रूफ करने के बाद हम दूसरे पार्ट पे जब हम जाएं तो दूसरे पार्ट पे हमें दिया है कि हमें पावर कैलकुलेट करनी है buoyancy force जो सिस्टम पे लग रही है जब मैन स्लाइड कर रहा है। तो चलिए बी पार्ट देखते हैं। हमें पता है कि buoyancy force हमारा डिफाइंड होता है m plus mass of balloon by mass of man into g। अब पोटेंशियल जो उसका आ जाएगा वो हो जाएगा F B into V B। ये हो गया हमारा m plus m g into M U by capital M plus M। तो हमारा प्रेशर जो है वो आ गया एम जी यू, ठीक है। तो हमारा इस सिस्टम का पावर कैलकुलेट कर लिया, ये पावर था हमारा इस केस में, ये चीज़ हमारी पावर डिफाइन करती है। तो हमारा पावर आ गया P B is equal to M G U. अब हम सी पार्ट पे जाएं तो सी पार्ट पे हमसे पूछा था कि buoyancy force जो लग रहा है वो पॉजिटिव वर्क परफॉर्म कर रहा है, तो ये वर्क लॉस्ट कहाँ हो रहा है हमें ये बताना है। तो अगर हम सिस्टम समझे तो हम ये लिख सकते हैं work is getting lost as heat is generating in rubbing. जब हम जो हमारा जो मैन है वो उससे उतर रहा है तो हीट जनरेट हो रही है, तो हमारा जो सारा वर्क है वो वहाँ लॉस्ट हो रहा है इस केस में। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।